स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Manohar ki rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं palak ka saag। अगर इस तरह से palak ka saag बनाएँगे तो बड़े तो क्या बच्चे भी मांग मांग कर खाएँगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पालक लिया है, अच्छे से धोकर इसको बॉईल कर लेंगे। दो मिनट के लिए पालक को ढक्कन लगाकर बॉईल कर लेते हैं। ये हमारा पालक बॉईल हो चुका है। अब एक कढ़ाई लेंगे, इसमें डालेंगे सरसों का तेल, जीरा चटकाएँगे, थोड़ी सी चुटकी भर हींग डाल देंगे, तेज़ पत्ता और दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। ये बारीक कटा हुआ लहसुन डाला है, अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्ची को अच्छे से भून लेंगे। प्याज को सुनहरा होने तक भूनेंगे। गैस की फ्लेम को कम ही रखना है। अब इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, नमक। थोड़ा सा पानी डालकर मसाले को अच्छे से भून लेंगे। लगातार चलाते जाना है। हमारा मसाला भुनता है जब तक हम पालक को पीस लेते हैं। पालक को मिक्सी के जार में डाल देंगे। ये बारीक पीस लिया है पालक को। ये हमारा मसाला भी भुन गया है। इसमें डाल देंगे थोड़ी सी फ्रेश क्रीम। ये दूध की मलाई ली है मैंने, अच्छे से भून लेंगे। दो से तीन मिनट तक दूध की मलाई को अच्छे से मसाले में भूनना है। ये देखिए मसाला हमारा तैयार है। अब इसमें पिसा हुआ पालक डाल देते हैं, वह अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको ढक्कन लगाकर हम चार से पाँच मिनट तक पकाएँगे ताकि पालक का कच्चापन दूर हो जाए। ये चार से पाँच मिनट हो गए हैं। ये देखिए पालक पक चुका है। अब इसमें डाल देते हैं फ्रेश हरा धनिया।
अब इसमें घी का छौंक लगाएँगे। एक पैन में थोड़ा सा घी लिया है, जीरा डालेंगे, ये बारीक कटी हुई लहसुन और डालेंगे थोड़ी सी थोड़ी सी कटी हुई लाल मिर्ची डालेंगे, इसका छौंक लगा देंगे। खाने में बहुत ही स्वाद लगता है इस तरह से पालक बनाया हुआ, बच्चे भी खाते हैं। तो आप भी इस तरीके से पालक बनाइए। मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल नहीं भूलें।